हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Horizon Classes. So दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम market segmentation, targeting and positioning chapter का Part 2 देखेंगे दोस्तों। और आज की इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। टॉपिक का नाम है difference between product differentiation and market segmentation. So ये टॉपिक हम आज की इस वीडियो में डिटेल डिस्कस करेंगे दोस्तों। सो चलिए दोस्तों, हमारे वीडियो की हम शुरुआत करते हैं।
तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक होगा difference between product differentiation and market segmentation. So product differentiation और market segmentation में डिफरेंसेस आपको समझाना है, उनके बीच में आपको अंतर समझाना है दोस्तों। सो, आज की इस वीडियो में सिर्फ हम एक ही टॉपिक देखेंगे और एक टॉपिक हम डिटेल में डिस्कस करेंगे दोस्तों। टोटल छह डिफरेंसेस समझाऊंगा। चलिए वन बाय वन उन छह डिफरेंस की तरफ हम बढ़ते हैं दोस्तों। अब आपके स्क्रीन के ऊपर एक बॉक्स दिख रहा होगा दोस्तों, उस बॉक्स में तीन कॉलम्स है। फर्स्ट कॉलम में आते जाएंगे कंपैरिजन, सेकंड कॉलम होगा product differentiation का सारा आएगा और थर्ड कॉलम में market segmentation का सारा आएगा दोस्तों। नोट्स के साथ दे रहा हूं, चलिए वन बाय वन देखेंगे। फर्स्ट है दोस्तों मीनिंग, दोनों का मीनिंग क्या होता है। product differentiation का creating unique product features to stand out. जैसे product differentiation का नेम से ही इंडक्ट हो रहा है, product differentiation यानी ऐसे कंपनी फोकस करती है एक अलग प्रोडक्ट बनाने में, यानी मार्केट में जो प्रोडक्ट है उसको छोड़ के अलग प्रोडक्ट, यानी नए नए फीचर्स हमने प्रोडक्ट में डालना, अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करना, अच्छे नए नए इनोवेशंस डालना, ताकि मार्केट में जितने प्रोडक्ट है उनसे हमारा प्रोडक्ट अच्छा दिखे, डिफरेंट दिखे। और market segmentation अलग टॉपिक है। Market segmentation यानी dividing a broader market into smaller groups based on characteristics. Market segmentation एक प्रोसेस है दोस्तों जिसमें कंपनी क्या करती है, अब कंपनी में बहुत ही ज्यादा कस्टमर कस्टमर्स होते हैं और बहुत ही सारे कस्टमर्स को मार्केटिंग से अफेक्ट करने के लिए और उनको क्या करती है, ग्रुप्स में बांटती है। अब सारों को तो मार्केटिंग करनी होती है, सारों को तो मार्केटिंग एक्टिविटीज पहुंचानी होती है, तो सारों को पहुंचाना तो इंपॉसिबल होता है, तो उनको ग्रुप्स में बांटती है। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल दे दूं, एक कंपनी है क्लोथिंग ब्रांड की कंपनी है, क्लोथिंग ब्रांड वो सबके लिए बनाती है, पूरे जनरेशन के लिए बनाती है, तो वो क्या करती है, ग्रुप्स में बांटती है। जैसे ओल्ड एज के कितने हैं उनको एक ग्रुप में, एक मार्केट में, और छोटे बच्चे जितने हैं उनको एक ग्रुप में, टीन एज के कितने हैं उनको एक ग्रुप में, मिडिल एज के जितने हैं उनको एक ग्रुप में, सो ऐसा बांटती है ताकि सारे के सारे कस्टमर्स को टारगेट करने के लिए। ये होगा दोस्तों market segmentation का मीनिंग। दोनों के मीनिंग आई होप आपको दोनों के मीनिंग क्लियर हो गए होंगे। सेकंड डिफरेंस है दोस्तों पर्पस। दोनों का मेन मकसद क्या रहता है, ऑब्जेक्टिव क्या रहता है। product differentiation का to gain a competitive advantage through unique offerings. अगर एक कंपनी अपना अलग प्रोडक्ट, अगर अच्छा डिफरेंट प्रोडक्ट बनाएगी तो अपने हमेशा कॉम्पिटिटर से आगे रहेगी। सो इनका मेन पर्पस होता है कि कंपटीशन से हमेशा आगे रहने का। और market segmentation का to identify and target specific customer needs. इनका मेन market segmentation का मेन पर्पस रहता है कि सारे जितने भी कस्टमर्स हैं उनको आइडेंटिफाई करें और उनको टारगेट करें कि उनके नीड्स क्या है, वो जान के उन्हें उस नीड्स के हिसाब से अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी से टारगेट करें। उसके बाद थर्ड है फोकस। दोनों का मेन फोकस क्या रहता है product differentiation का On the product itself and its attributes. इनका product differentiation का मेन फोकस होता है अपने प्रोडक्ट के ऊपर। अपना प्रोडक्ट अच्छा दिखेगा, अलग दिखेगा तो ही बिकेगा। सो प्रोडक्ट के फीचर्स के ऊपर, प्रोडक्ट की क्वालिटी के ऊपर इनका मेन फोकस रहता है। उसके बाद market segmentation का on consumer demographics, behaviours and preferences. Market segmentation का मेन फोकस होता है कस्टमर के नीड्स के ऊपर, कस्टमर के वांट्स के ऊपर, कस्टमर के प्रेफरेंसेस के ऊपर, कस्टमर हमारा प्रोडक्ट देख के कैसा बिहेव कर रहा है, कस्टमर के डेमोग्राफी के ऊपर, ये सारे चीजों के ऊपर market segmentation का फोकस रहता है दोस्तों। उसके बाद फोर्थ है स्ट्रैटेजीज। दोनों अपने अपने स्ट्रैटेजीज कैसे बनाती है। product differentiation का मेन स्ट्रैटेजीज रहता है design, quality, branding and innovation. So product differentiation का मेन स्ट्रैटेजीज उन्होंने बनाते हैं अपने प्रोडक्ट की डिजाइन अच्छी रहने के लिए, प्रोडक्ट का क्वालिटी अच्छी रहने के लिए, प्रोडक्ट की ब्रांडिंग अच्छी करना और प्रोडक्ट में इनोवेशन लाने का मेन स्ट्रैटेजीज बनाते हैं दोस्तों। और इनकी स्ट्रैटेजीज क्या रहती है market segmentation की? Geographic, demographic, psychographic and behavioural segmentation. ये चार जो बेसिस है उनके ऊपर फोकस रहता है, उनके ऊपर मेन स्ट्रैटेजीज बनाई जाती है। जो चारों चारों हमने कल ही के वीडियो पे बेसिस में समझाया था। जियोग्राफिक यानी उनके लोकेशन, कंज्यूमर के लोकेशन के बेसिस पे टारगेट किया जाता है। डेमोग्राफिक में कुछ फैक्टर्स होते हैं जैसे एज, इनकम, जेंडर, ऐसे फैक्टर्स पे फोकस किया जाता है। साइकोग्राफिक में क्या किया जाता है, पर्सनालिटी और लाइफस्टाइल को देख के टारगेट किया जाता है कस्टमर्स को। और बिहेवियरल में बोलते तो कस्टमर अपने प्रोडक्ट को देख के कैसे बिहेव कर रहा है, कैसे एक्ट कर रहा है, ये सारे चीजों देख के कंपनी क्या है अपने सारे स्ट्रेटेजीज बनाती है दोस्तों। अगर आपको इसका डिटेल चाहिए बेसिस का तो मैंने कल की वीडियो में बेसिस ऑफ market segmentation चारों टॉपिक्स समझा दिए थे, आप जाकर देख सकते हैं दोस्तों। फिफ्थ है आउटकम। ये सारे चीजें जो product differentiation कर रहे हो, market segmentation कर रहे हो, इसका मेन आउटकम क्या होता है, आउटकम किस लिए काम करते हैं। product differentiation काम करता है increase perceived value and customer loyalty. Product differentiation product को अलग बनाना है ताकि हमारी कंपनी की, हमारे प्रोडक्ट की वैल्यू बढ़े और कस्टमर सिर्फ हमारे पास ही आके कस्टमर लॉयल बनता रहे। और market segmentation की more effective marketing and higher customer satisfaction, इनका मेन फोकस रहता है। इनका मेन क्यों करते हैं बोल तो अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी हर एक हर एक कस्टमर तक अपनी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी बनाए और अपने साथ साथ अपने कस्टमर को सेटिस्फाई करने के लिए ये सारे चीजें market segmentation करता है दोस्तों। लास्ट है एग्जाम्पल। दोनों के एग्जाम्पल बता के मैं आपको अपना वीडियो समाप्त कर दूंगा दोस्तों। product differentiation का एग्जाम्पल है Apple's iPhone with distinct features. अब जैसे एप्पल सबसे डिफरेंट क्यों है मार्केट में, एप्पल के प्रोडक्ट क्यों ब्रांड बनाया है एप्पल बोलते तो उसका प्रोडक्ट अलग है, उसके प्रोडक्ट में कैमरा है, उसके प्रोडक्ट में नए नए फीचर्स है, वीडियो क्वालिटी अच्छा आता है। सो प्रोडक्ट डिफरेंट रहने के लिए उसके प्रोडक्ट की अच्छी ब्रांडिंग है, अच्छा प्रोडक्ट वो बिकता है दोस्तों। वैसे ही market segmentation का टारगेटिंग मिलेनियल्स, फैमिलीज और सीनियर्स, जैसे मैंने एग्जांपल ही बताया था। अब जैसे मिलेनियल्स यानी जो 1981 से लेकर 1995 तक पैदा हुए, जैसे जेन वाई, उनको टारगेट करना, जेन जी को टारगेट करना, फैमिलीज को टारगेट करना, सीनियर्स को सीनियर्स को टारगेट करना। सो ऐसे जो भी आते हैं कैटेगरीज में बांटते हैं दोस्तों, वो एग्जाम्पल होते हैं market segmentation को दोस्तों।
सो, दोस्तों ये था हमारा आज के वीडियो। आज की इस वीडियो में हमने डिफरेंस देखा market segmentation and product differentiation के बीच में। आई होप आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, ये आपको कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से, थोड़ा अच्छा पढ़ के जाइए दोस्तों। और आप जानते हो दोस्तों हम Contemporary Marketing के क्लासेस स्टार्ट कर दिए थे, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आपको एक ही जगह पर इस सब्जेक्ट की सारी क्लासेस मिल जाएंगी दोस्तों। और एक बात, कल का वीडियो का भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए दोस्तों। Thank you so much.